हरे कृष्णा दोस्तों, आज का वीडियो भगवान श्री KRISHN KO SAMARPIT है और उन सब लोगों को समर्पित है जो भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं। तो आज के वीडियो में क्या खास है वो मैं आपको बताता हूँ। आज मैं आपको भगवान श्री कृष्ण की जो एज थी और उस एज में जो जो उन्होंने लीलाएँ दिखाई हैं ये आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो अब मैं इस वीडियो को चार पार्ट्स में बांट रहा हूँ, मतलब जो उनकी एज जो है उसको चार भागों में देखेंगे। सबसे पहले तो हम देखेंगे गोकुल धाम को, उसके बाद में हम यहाँ वृंदावन धाम को देखेंगे, फिर उसके बाद मधुपुरी अर्थात मथुरा को देखेंगे और अंत में द्वारिका। तो यही जो चार फेजेस थे भगवान श्री कृष्ण के जीवन में महत्वपूर्ण थे। तो चलिए सबसे पहले आपको गोकुल धाम में बताते हैं। तो देखिए इसको मैंने टेबल फॉर्मेट में बनाया हुआ है, तो यहाँ पर ये एज आपको दिखेगी और ये उस एज में हुई लीला आई थी, ठीक है। तो भगवान श्री कृष्ण पैदाइशी के बाद से ही इनके चमत्कार देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो जब ये छह ही दिन के थे तो यहाँ पर इन्होंने पूतना का वध कर दिया था, ठीक है। आप जानते हैं पूतना के बारे में, ओके। और जब ये है तीन महीने की थी तो शकट भंजन यहाँ पे इन्होंने एक लीला दिखाई थी, ठीक है। उसके बाद में जब ये हंड्रेड डे जब ये पहुँचते हैं तो इनका नामकरण संस्कार होता है। और उसके बाद में देखिए एक साल की जब उम्र इनकी होती है तो तृणावर्त वध यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पर देखिए जब ये तीन साल दो महीने के पहुँचते हैं तो यमला अर्जुन उद्धार होता है और दामोदर लीला। देखिए दामोदर लीला में क्या होता है, जब भगवान श्री कृष्ण को माँ यशोदा रस्सी से बाँध देती हैं तो उसी जो पूरी लीला को कहते हैं दामोदर लीला कहते हैं। और यहाँ पर उन्होंने अपने मुख के अंदर, जब उनकी माँ कहती है मुख खोलिए तो माटी खाते थे, मुख खोलती हैं तो उनको पूरा का पूरा ब्रह्मांड उनके मुख के अंदर दिखता है, ठीक है। और यहाँ पर जो यमला अर्जुन एक वृक्ष, वृक्ष थे, जब वृक्ष टूटता है तो उसके अंदर से कुबेर के दो यहाँ पर पुत्र निकलते हैं, तो उनको भी यहाँ पर एक जीवन मिलता है। तो मित्रों ये भगवान श्री कृष्ण के गोकुल धाम की लीलाएँ हैं। तो छह दिन से लेके तीन साल दो महीने तक भगवान श्री कृष्ण गोकुल धाम में रहे। अब चूँकि यहाँ पर बार-बार डेमन्स का, राक्षसों का अटैक होता जा रहा था, तो नंद महाराज यहाँ पर चिंतित हो गए। तो उन्होंने यहाँ पर डिसाइड किया कि हम गोकुल धाम से अब वृंदावन पे शिफ्ट हो जाएँगे। तो देखिए सबसे पहले कहाँ थे उन्होंने मथुरा जेल में उनका जन्म हुआ, तो मथुरा जेल से उनको गोकुल धाम लाया गया था। गोकुल धाम में क्योंकि परेशानी बढ़ गई थी, राक्षसों का यहाँ पर अटैक बार-बार हो रहा था, ठीक है। यहाँ पर तो मैंने आपको एक एक छोटे-छोटे एक आध ही राक्षस का नाम बताया, ऐसे उन्होंने बहुत से वध कर दिए थे अपनी पैदाइशी के दौरान ही। तो तीन साल दो महीने गोकुल धाम में रहे। उसके बाद अब वो शिफ्ट करते हैं वृंदावन धाम में, श्री वृंदावन धाम में, ठीक है।
तो फिर वही एज एंड लीला। तो देखिए तीन साल, अब यहाँ पर भी जो है जो राक्षस हैं कंस के, वो उनका पीछा छोड़ते नहीं हैं। यहाँ पर भी भगवान कृष्ण जो है अपनी लीलाएँ दिखाते हैं। जब वो तीन साल तीन महीने के थे तो यहाँ पर ये वृंदावन पे आते हैं। उसके बाद जब वो तीन साल चार महीने के थे तो वत्सचरण वत्सासुर का यहाँ पर ये वध करते हैं। ऐसे और भी यहाँ पर आपको वध दिखने को मिलेंगे, जैसे कि चार साल चार महीने में ये अघासुर का वध करते हैं। ब्रह्म मोहन लीला ये यहाँ पे दिखाते हैं, ठीक है। ब्रह्ममोहन लीला में क्या होता है कि जो ब्रह्मदेव होते हैं वो जो वृंदावन की जितनी भी गाय होती हैं और जितने भी मतलब जितने पशु पक्षी होते हैं वो जो गाय चराते थे श्री कृष्ण, उन सबको वो ब्रह्मलोक ले जाते हैं। एक साल तक वो वहाँ रहते हैं, लेकिन जब वो वापस आके नीचे देखते हैं कि श्री कृष्ण जो हैं उन गायों के साथ में खेल रहे हैं, उनके साथ में गोचारण कर रहे हैं, तो इससे ब्रह्मदेव का यहाँ पर भ्रम टूटता है। वो भगवान श्री कृष्ण के आगे नतमस्तक होते हैं, उनके नाम के गुणगान गाते हैं, ठीक है। तो उसके बाद देखिए पाँच साल दो महीने में गोचरण शुरुआत होती है, ठीक है। और छः साल नौ महीने में काली दमन, जो कालिया नाग होता है, यमुना नदी में वो अपना वास करता है, उसकी वजह से यमुना नदी दूषित हो जाती है, पॉइजन फैलता जाता है, तो भगवान श्री कृष्ण उसका भी दमन करते हैं। और फेमस जो उसके फन के ऊपर वो नृत्य करते हैं वो तो अद्भुत है। फिर उसके बाद ये गोपियों से प्रथम मिलन इनका छः साल नौ महीने, मतलब छः से सातवें साल में ही इनका गोपियों से मिलन होता है। वो भी माँ कात्यायनी की पूजा करती हैं कि भगवान श्री कृष्ण उनको मिले, और अंत में भगवान श्री कृष्ण उनकी जो मनोकामना होती है पूर्ण करते हैं और उनके वत्स वस्त्र जो होते हैं वो चुराते हैं और उनके साथ अट्टास करते हैं कि आप यमुना को क्यों ऐसे आप कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि खुले में स्थान इसीलिए हमारे देश में ये गलत माना जाता है। तो यहाँ पर भी वो अपनी लीला दिखाते हैं। उसके बाद देखिए सात साल दो महीने में गोवर्धन की वो लीला दिखाते हैं, जब इंद्रदेव का यहाँ पर अत्याचार बढ़ता है और वही अपने आप को देवता मानते हैं, तो वो गोवर्धन को उठाकर जितने भी जो वासी होते हैं नंदगांव के, उन सब की रक्षा करते हैं, ठीक है। इसीलिए जब उनका घमंड टूटता है इंद्र का, तो गोविंदा नाम भी यहीं से इनको मिलता है, ओके। देखिए आठ साल के अंदर वरुण लोक से नंद लोक को लाए, किसको, जो नंद को लाए थे, ठीक है, सेम। उसी के बाद से देखिए उन्होंने आठ साल एक महीने में यहाँ पे इन्होंने रासलीला भी दिखाई है। रासलीला के बारे में आप जानते हैं, फेमस रासलीला। उसके बाद नाइन इयर्स के दौरान यहाँ पर देखिए इनको शंखचूड़ का वध ये करते हैं, अंबिका वन गमन, ठीक है, और होरी लीला। देखिए अंबिका वन गमन में ही जो फेमस यहाँ पर जो अजगर आता है और अजगर जो बहुत बड़ा मुंह करके बैठा होता है, जो उनके मित्र होते हैं वो उसको गुफा समझ के अंदर जाते हैं और वहाँ पर भी श्री कृष्ण उसका वध करते हैं, उस जो बड़े से अजगर का होता है, ठीक है। और उसके बाद में देखिए दस से ग्यारहवें साल में यहाँ पर ये केसी दैत्य का वध करते हैं। ठीक है, केसी दैत्य जो केसी घाट है आज वृंदावन में, वहीं पर ही वो घोड़े का रूप बनाकर आता है। भगवान कृष्ण अपने मित्र के साथ खेल रहे होते हैं तो वो समझ जाते हैं कि जो घोड़े का रूप बन के आया है ये एक दैत्य ही है जिसे कंस भेजता है, और वो रूप बता देता है कि ऐसे ऐसे रूप में आएगा। तो वो उनका मित्र जो होता है कृष्ण का, वो उनकी बंसी और कपड़े लेके अपना गेम खेल रहा होता है, लेकिन वो कृष्ण समझ जाते हैं। फिर यहाँ पर वो उस घोड़े का वध करते हैं, इसीलिए इसको केसी घाट कहते हैं और केसी दैत्य का यहाँ वध होता है। अब अब देखिए यहाँ पर जो 10 से 11 साल तक में यहाँ पर कंस जो होता है एक के बाद एक हार उसको देखने को मिलती है। अब वो समझ जाता है कि ये कोई साधारण बालक नहीं है, तो इसको मथुरा बुलाना चाहिए। तो वो अक्रूर को यहाँ पर वृंदावन भेजते हैं और यहाँ पर धनुष वहाँ पे एक लीला रखते हैं वहाँ पे कि उसको उठाना होता है धनुष के लिए, और फेमस धनुष होता है, और उसके बाद में एक मल्ल युद्ध वो रखते हैं। तो यहाँ पर ये इन दोनों को आमंत्रण करते हैं। तो श्री कृष्ण बलराम को आमंत्रण मिलता है मथुरा नगरी आने का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं मित्रों, मथुरा नगरी में अब श्री कृष्ण ने क्या लीलाएं दिखाई हैं। तो देखिए 11 साल एक महीने की जब उम्र होती है तो ये मथुरा गमन इनका होता है और यहीं पे ये कंस का वध करते हैं। कंस के वध से पहले जो मल्ल युद्ध में ये बड़े-बड़े जो मुष्टिक और एक और यहाँ मल्ल युद्ध में बहुत ही ज़बरदस्त अपना कौशल दिखाते हैं, बड़े-बड़े योद्धाओं का वध करते हैं। एक बहुत बड़ा हाथी होता है उसका भी वो वध करते हैं। तो बड़े सरल साधारण तरीके से वो इन राक्षसों का वध करते हैं भगवान श्री कृष्ण और बलराम, और यहाँ पर अंत में कंस का भी वध होता है। तो 11 साल एक महीने की उम्र में भगवान श्री कृष्ण ने कंस का वध किया था। तो आप देखिए 11 साल 5 महीने की उम्र में यज्ञोपवीत होता है। फिर उसके बाद में 11 साल 7 महीने में ये गुरुकुल जाते हैं, जहाँ पर ये चौंसठ दिनों तक ये रहते हैं और चौंसठ दिनों के अंदर ये अपने गुरुजी से चौंसठ प्रकार के जो आर्ट्स होते हैं, कलाएं होती हैं, वो सीखते हैं दोनों भाई बहन, ठीक है, सॉरी भगवान श्री कृष्ण और बलराम। और गुरु दक्षिणा में ये जो उनके गुरु होते हैं सांदीपन, उनके पुत्र को यमराज से वापस लाते हैं। तो ये यहाँ पर इनका गुरुकुल गमन हुआ। अब देखिए फिर चौदह साल की उम्र में, चौदह साल दो महीने की उम्र में इन्होंने कुब्जा पर कृपा करी थी, जो कुबड़ी होती है, और उसको उन पर कृपा करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए अंत में पंद्रह से बत्तीस साल की उम्र में, अब क्योंकि यहाँ पर कंस का वध होता है और कंस के जो ससुर होता है उसका नाम जरासंध था, और वो बार-बार मथुरा नगरी पर अटैक करता है और भगवान श्री कृष्ण उसको सत्रह बार हराते भी हैं, लेकिन अंत में कृष्ण समझ जाते हैं कि बार-बार अब जरासंध से युद्ध करना सही नहीं है, इससे बहुत नुकसान हो रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर कंस के मरने के बाद में वो उनके पिता को उग्रसेन को राजा बनाते हैं और वीक पड़ती जाती है बार बार युद्धों से सेना। तो कृष्ण डिसाइड करते हैं कि अब हमें अपने गोकुल नगरी को लेके मतलब जो नंद गाँव के वासियों को लेके अलग जगह बस जाना चाहिए जरासंध से दूर। तो इसीलिए भगवान श्री कृष्ण मथुरा से अपने लोगों को लेके द्वारिका चले जाते हैं। तो यहाँ पर भी वो रुकते नहीं है, यहाँ पर भी उनकी लीलाएँ आपको देखने को मिलेंगी। तो बत्तीस साल की उम्र में रुक्मिणी के साथ उनका विवाह होता है, ठीक है? और विवाह के अगले साल थर्टी थ्री ईयर में प्रद्युमन का जन्म होता है, ये इनके पुत्र होते हैं, ठीक है? उसके बाद देखिए, चौंतीस से चालीस साल की उम्र में ये बाणासुर का वध करते हैं। अब देखिए, नरकासुर से जब बाणासुर के बाणासुर एक भगवान श्री कृष्ण का बहुत, भगवान शिव का बहुत बड़ा भक्त होता है, ठीक है, उसका वो वध करते हैं। और नरकासुर का वध करने के बाद में जो सोलह हज़ार सदा की जो कन्याएँ थी जो उसके कब्जे में होती है, उनको वो छुड़ाते हैं और बदले में वो उनके साथ विवाह करते हैं, क्योंकि वो एक रिक्वेस्ट करती है कि भाई अब तो राक्षस के साथ रहने पे उनका कोई मैरिज करेगा नहीं तो वो उनको अपनाते हैं। तो यहाँ पर ऑल द मैरिजेस वो यहाँ पर ये परफॉर्म करते हैं भगवान श्री कृष्ण। अब देखिए पैंतालीसवें साल में ये कुरुक्षेत्र मिलन करते हैं, मतलब ये पांडवों और कुंती जी, कुंती से मिलने के लिए इंद्रप्रस्थ जाते हैं, ठीक है। फिर देखिए इक्यावन साल में यहाँ पे जो प्रद्युमन होते हैं ये द्वारिका वापस आते हैं। उसके बाद फिफ्टी सेकेंड ईयर में बलदेव को वो ब्रज भेजते हैं, ठीक है। और फिफ्टी थर्ड ईयर में अनिरुद्ध पैदा होते हैं, श्री कृष्ण के पौत्र, इनका जन्म होता है। और बहत्तरवें साल में ये राजसूय यज्ञ करते हैं और यहीं पे ही शिशुपाल का वध होता है और यहीं पे ही जरासंध, इससे पहले जरासंध का वध होता है, ठीक है, उसको भीम के द्वारा वो मरवाते हैं, ठीक है, मल्ल युद्ध में। फिर उसके बाद राजसूय यज्ञ, तो क्योंकि राजसूय यज्ञ में जो युधिष्ठिर होते हैं वो रिक्वेस्ट करते हैं कि सबसे पहली जो पूजा होनी चाहिए वो श्री कृष्ण की होनी चाहिए, तो इससे शिशुपाल चढ़ता है और वो उल्टी सीधी बातें बोलता है, तो उनको सौ गलतियों तक का वो माफ़ करने का उनको वचन देते हैं शिशुपाल की माँ को भगवान कृष्ण। लेकिन जैसे ही सौ पूरी होती है यहाँ पर शिशुपाल का वध होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए सेवेंटी थर्ड ईयर में द्रौपदी चीरहरण होता है, यहाँ पर हम सब जानते हैं क्या हुआ था। उसके बाद देखिए सेवेंटी थर्ड ईयर में व्रज लीला प्रकाश यहाँ पर आपको देखने को मिलती है पूरी। और एटी सिक्स्थ ईयर में यहाँ से पांडव जो होते हैं, क्योंकि उनको अज्ञातवास मिलता है और यहाँ से वो वापस आते हैं और यहीं से फिर महाभारत की शुरुआत होने लग जाती है। एटी सेवन्थ ईयर में युद्ध की बातें चलती हैं, बिनती हैं, बिगड़ती हैं, जिसमें शांति दूत के रूप में भगवान कृष्ण गए थे। फिर उसके बाद एटी नाइन्थ ईयर में देखिए ये है यहाँ पर महाभारत का युद्ध, जब वो 89 साल के थे भगवान कृष्ण, तब उस समय महाभारत का युद्ध हुआ था, 18 दिन तक चला था। और हम सब जानते हैं कि कृष्ण ने वहां पर अपनी जो लीलाएं दिखाई थी और पांडवों जीतने में उनका बहुत बड़ा हाथ था। अब मित्रों यहाँ पर जब वो 125वें साल में पहुंचते हैं तब यहाँ पर इनका अंतर्ध्यान होता है। अब क्योंकि यहाँ पर गांधारी के श्राप के कारण जो यादव कुल के जो लोग होते हैं वो स्वयं अपने आप को मारने लग जाते हैं, जिसको देखकर कृष्ण बहुत दुखी होते हैं और वो एक यज्ञ में, एक वन में जाते हैं जो कि सोमनाथ के पास ही है। वहाँ पर वो ध्यान साधना में लगे होते हैं और उनके पैर में एक मणि होती है, एक वहाँ पर एक भील होता है, व्याध होता है, वो उस मणि को एक हिरण की आंख समझकर तीर चलाता है, जहाँ पर लगने से भगवान श्री कृष्ण घाव इतना तेज होता है कि जिससे उनकी मृत्यु यहाँ पे होती है, मतलब अंतर्ध्यान वो यहाँ से होते हैं। देखिए, इसका एक कारण ये भी माना जाता है कि जब महाभारत युद्ध होने से पहले जो बर्बरीक के साथ में भगवान कृष्ण का जो बातें हुई थी या जो युद्ध हुआ था, उस द्वंद्व के कारण वो पैर जो था उनका वीक पड़ गया था। तो इसीलिए व्याध पर वो कृपा करते हैं, उसके धनुष बाण से उनका भी यहाँ पर अंत होता है। तो गांधारी के जो श्राप से 36 साल, मतलब महाभारत युद्ध 89 ये साल की उम्र में देखा था आपने, और 125 मतलब 36 साल के गैप के बाद में यहाँ पर श्री कृष्ण जो होते हैं वो अपने वैकुंठ लोक को वापस चले आते हैं। तो मित्रों, ये था आपके सामने भगवान श्री कृष्ण के एज वाइज पूरे उनका समय काल और उस समय काल में जो जो उन्होंने घटनाएं दिखाई थी, मतलब जो लीलाएं उन्होंने दिखाई थी। तो अगर वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।